लाल किताब में साउचाले और सीधियों को राहु ग्रह के प्रभाव का इस्थान माना जाता है इसका लाल किताब के वास्तु अनुशार होना जरूरी है अनिथा यह भारी नुक्षान का कारण भी बन सकती है राहु अचानक घटना और दुरघटना को जन्म देता है अतह जानी पाँच बड़े नुक्सान और सिंधिया बनाने के दस नियम तो नमस्कार दोस्तों जय स्री कृष्ण स्वागत है आपका आपने यूटूब चैनल आत्म ग्यान में मैं पंडित अनुष्थिवारी आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे थोड़ा निवेदम है कि त्रपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताके हमारे द्वारा नई-नई जानकारी नई-नई उपाया आप तक आसानी से पहुँशते रहें चलिए दोस्तों अब जानते हैं पांच नुकसान सीड़ियों में वास्त दोस है तो ब्यक्ति को कर्ज में डूबो सकती संतान की प्रकृति पर भी इसका दुस्प्रभाव पढ़ता है ब्यापार मेहान की संभावना बढ़ जाती दोस्तों निर्मित सीड़ियों का मुखिया हर समय परेसान ही रहता है कभी कभी तो मुखिया पर मौत का साया भी मड़ाने लगता है हमेशा चोर उचकों का भय बना रहता है तो अब जान लीजी कैसी होनी चाहिए सीड़िया सिंधिया खासकर पत्थर या लकडी की होना चाहिए सिंधियों का प्रतेक पायदान बराबर होना चाहिए सिंधिया हमेशा बिसम संख्या में हो जैसे 3, 5, 7, 9, 11, 11, 11, 15, 17, 23, 29 आद संख्या में हो यदि घुमाओ दार सिंधिया हो तो फिर इसका घुमाओ बाये से दाये की ओर होना चाहिए खासकर दक्षिना वर्ती घुमाओ उच्चित हो सिंधिया कभी भी घर, मकान या दुकान के बीचो बीच या ब्रंभ इस्थान में नहीं होनी चाहिए यदि अंदर की बजाए घर के बाहर बनी सिंधिया अधिक सुगधा जनक होती है दक्षिन पस्चिम या नादुरत कोण एको सिंधियों की दिशा माना जाता है बेस्मेंट में के लिए सिंधिया होनी चाहिए पूर्व उत्तर या इसान कोण में भूतल की छट पर या पहली मंजिल पर जाने के लिए सिंधिया उत्तर पूर्व या इसान कोण में नहीं बनाए उत्तर पूर्व यानी इसान कोण में सिंधियों का निर्मार्ट नहीं करना जाहिए इससे आर्थिक नुक्सान, स्वस्त की हान, नौकरी यों ब्योशाय में समस्याओं का सामना करना पड़ता है इस दिसा में सीड़ी का होना आवानित का प्रतीक माना गया है तक्षीन पूर्व मतलब अगनयक में सीड़ीयों के होने से बच्चों के स्वस्त में उतार चखाव बना रहता है सीड़ी की चणड़ाई 10 इंच और उचाई 8 इंच से अधिक नहीं होनी चाहिए बड़ी इमारतों, सारवजनिक स्थान और ब्यातारी परिशरों में यहमियम नहीं लागए धर के मुख्य दौर के एक दम सामने सीड़ियां नहीं होना चाहिए मुख्य दर्वाजे खुलते ही सीड़ियों का नहीं होना चाहिए सीढियों के किनारे तूटे फूटे नहीं होने चाहिए ध्यान रहे कि लोहे या धात के फ्रेम कभी सीढियों में नहीं लगाने चाहिए यद सीढियां साप, सुच्छ और सुन्दर नहीं हैं तो वहाँ पर राहु सक्रिये होकर जीवन में उथल पुथल मचा से देता है सत्रु सक्रिये हो जाते हैं और कर्ज से भी आदमी घिर जाता है सीडियों के दोनों और या दो डिजाइंदार रोलिंग हो या फिर मजबूत पतली दीवार होना नहीं चाहिए सीडियों पर या उनकी दीवारों पर नकासी या देवी देताओं के रेखा चितर नहीं उकेरना चाहिए सीडियों के नीचे यदि जगह खाली है तो स्टोर या स्विच रूम बनाया जा सकता है लेकिन उसके नीचे दुकान तालेट वाथ रूम लेटने का पलंग या बैठने का आसन नहीं होना चाहिए तो दोस्तों आसा करता हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो चैनल को लाइक जरूर कीजी अगर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजी ताकि हमारे दौरा नए नए जानकारी नए नए उश्वाए आप तक आसानी से पहुँशते रहे इसी के साथ बिदा लेते हैं मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैसरी क्रिस्री